नमस्कार दोस्तों, मैं भावेश मुलिया स्वागत करता हूँ आपके इस यूट्यूब चैनल पे। यहाँ पे हम बैंकिंग और फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को सिंपल लैंग्वेज में डिस्कस करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है ppf अकाउंट के बारे में। ppf अकाउंट में क्या क्या बेनिफिट्स है, क्या क्या फीचर्स है, क्या क्लोजिंग प्रोसेस है, विड्रॉल प्रोसेस क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, काफ़ी यूजफुल होने वाला है आज का वीडियो। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये video. PPF account, PPF account का फुल फॉर्म है पब्लिक प्रोविडेंट फंड अकाउंट। ये एक भारत सरकार की स्कीम है। ये एक लॉन्ग टर्म और सिक्योर इन्वेस्टमेंट है। सिक्योर इन्वेस्टमेंट इसलिए क्योंकि ये गवर्नमेंट डेप्ट स्कीम है। अभी बात करते हैं इसके ppf अकाउंट ओपनिंग के बारे में। ppf अकाउंट ओपन कौन-कौन करवा सकता है? ppf अकाउंट ओपन भारत का कोई भी नागरिक करवा सकता है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो माइनर के नाम से भी आप अकाउंट ओपन करवा सकते हो, लेकिन जो लोग एनआरआई स्टेटस है, नॉन रेसिडेंट इंडियन, वो लोग ये अकाउंट ओपन नहीं करवा सकते। अभी बात आती है अकाउंट कहाँ कहाँ ओपन हो सकता है। अकाउंट आप पोस्ट ऑफिस है, कोई भी सरकारी बैंक है, प्राइवेट भी बहुत सारी ऑथराइज बैंक है, वहाँ पे आप जाके अकाउंट ओपन करवा सकते हो। अभी आपका अकाउंट तो ओपन हो गया। अभी बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो हमें मिनिमम इसमें साल में पाँच सौ रुपया कंपलसरी भरना होता है और मैक्सिमम आप डेढ़ लाख तक इसमें जमा करवा सकते हो। और अगर आप चाहें तो हर महीने दस दस हज़ार, पाँच पाँच हज़ार, दो दो हज़ार आपकी जैसी सेविंग एफिशिएंसी है उस हिसाब से आप करवा सकते हो, लेकिन उसका टोटल डेढ़ लाख के ऊपर नहीं जाना चाहिए। आप लमसम भी डाल सकते हो इसमें। अगर पाँच सौ रुपये आप साल में जमा नहीं करवाते हो तो इसमें पाँच पचास रुपये तक की पेनल्टी भी लगती है इसके ऊपर, वो आपको ज़रूर ध्यान रखना होगा। अभी बात करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में। इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी चल रहा है सेवन पॉइंट वन। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर क्वार्टर में डिसाइड करती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होता रहता है, ये भी आपको ध्यान रखने वाली बात है। अभी बात करते हैं इसके टेनर के बारे में। इसका टेनर है पंद्रह साल, पंद्रह साल के बाद ये मैच्योर हो जाता है। अभी बात करते हैं ppf अकाउंट मैच्योरिटी के बारे में। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट स्कीम है, पंद्रह साल के बाद ये अकाउंट मैच्योर हो जाता है। अगर आप इसको आगे कंटिन्यू करना चाहते हो तो आप एक्सटेंड भी करवा सकते हो पाँच साल और पाँच साल ऐसे आप कंटिन्यू इसमें डिपॉजिट भी कर सकते हो। अगर पंद्रह साल हो गए अकाउंट का और अगर आपने एक्सटेंड नहीं करवाया तो एक साल के बाद यानी कि सोलह साल के बाद अकाउंट ऑटोमेटिक एक्सटेंड हो जाएगा, लेकिन इसमें आपको पैसे डिपॉजिट नहीं कर पाओगे। आपको ध्यान रखने वाली बात है, खाली इंटरेस्ट अर्न होता रहेगा, आप उसमें डिपॉजिट नहीं कर पाओगे। या अगर जिसका भी अगर अभी ppf अकाउंट चल रहा है, अगर वो एक्सटेंड करवाना चाहता है तो जैसे ही पंद्रह साल ख़त्म होता है तुरंत आप ब्रांच विजिट करके एक्सटेंड करवा सकते हो। ये तो बात हो गई इसकी मैच्योरिटी बारे में। अभी बात करते हैं इसमें लोन फैसिलिटी के बारे में। ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट स्कीम है, इसलिए इसमें लोन की भी फैसिलिटी है। लोन आप तीन से लेकर छः साल के बीच आप इसमें लोन भी ले सकते हो। लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है यानी कि अभी जो करंट में है सेवन पॉइंट वन, तो उसमें प्लस वन परसेंट यानी कि एट पॉइंट वन परसेंट आपको इसमें इंटरेस्ट पे करना होगा। लोन का टेनर इसमें रहता है थर्टी सिक्स मंथ। लोन का कोई जनरली वैसे तो क्राइटेरिया ही सबको लोन मिल जाती है, लेकिन आपका अकाउंट इनऑपरेटिव नहीं होना चाहिए, आपका रेगुलर अकाउंट होना चाहिए। ये बात आपको नोट करने वाली बात है।
अभी बात कर लेते हैं इसमें विड्रॉल के बारे में। ये एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट स्कीम है, पंद्रह साल के मैच्योरिटी के बाद इसमें आप विड्रॉल ले सकते हो। अगर आपको विड्रॉल नहीं लेना है तो पाँच साल एक्सटेंड भी करवा सकते हो, उसके बाद बीस साल के बाद भी विड्रॉल ले सकते हो। लेकिन अगर आपको बीच में पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो इसमें एक क्राइटेरिया है, जैसे आपका अकाउंट का पाँच साल होता है विड्रॉल विंडो ओपन हो जाता है, फिर आप विड्रॉल ले सकते हो। मानो कि एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, अगर आपका अकाउंट का अभी दस साल है तो दस साल के अगले जो ईयर है, मानो कि नाइन्थ ईयर के एंड में जो बैलेंस होगा उसका फिफ्टी परसेंट, या फिर करंट ईयर के पीछे फोर्थ प्रीसीडिंग ईयर उसका fifty percent whichever is lower, उसमें आप विड्रॉल अमाउंट एलिजिबल हो। इसलिए ये भी आपके लिए एक यूज़फुल बात है। आप बीच में अगर पैसे की ज़रूरत है थोड़ी बहुत तो आप विड्रॉल आसानी से ले सकते। बात करते हैं ppf अकाउंट के क्लोजिंग के बारे में। ppf अकाउंट ये पंद्रह साल का पीरियड है, इसलिए पंद्रह साल के बाद ही ये क्लोज होता है। मगर आपको बीच में अगर ये अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है तो उस केस में नॉमिनी के द्वारा ये अकाउंट बंद किया जा सकता है। लेकिन अगर बीच में मानो कि आपके बेटे बच्चों के लिए हायर एजुकेशन के लिए आपको अगर फंड की रिक्वायरमेंट है, या फिर घर में ऐसा कोई केस आ गया, हॉस्पिटल रिलेटेड सीरियस केस आ गया, उसके लिए फंड की रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए आप बीच में क्लोज करवा सकते हो। लेकिन उसका क्राइटेरिया ऐसा है, पाँच साल तो मिनिमम आपका अकाउंट कंटिन्यू होना ही चाहिए। मानो कि आज अकाउंट खोला है तो पाँच साल तो चलना ही पड़ेगा आपको अकाउंट, फिर बाद में जाके आप ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन में क्लोज करवा सकते हो। लेकिन इसमें आपको जो इंटरेस्ट मिलने वाला है उसमें वन परसेंट आपको पेनल्टी लगेगी, ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। अभी बात कर लेते हैं इसके जनरल बेनिफिट्स के बारे में। पहला तो ये स्कीम आती है ट्रिपल ई के अंदर में, मतलब एग्जाम्प्ट एग्जाम्प्ट एग्जाम्प्ट, मतलब आप ppf में जो पैसा इन्वेस्ट करते हो हर साल वो आपको इनकम टैक्स में बाद मिलता है, इसका जो इंटरेस्ट मिलता है वो भी बाद मिलता है, और मैच्योरिटी के टाइम में एक लमसम जो बड़ा अमाउंट आपके हाथ में आएगा वो भी टैक्स फ्री है, मतलब ये फुल्ली टैक्स फ्री स्कीम है। और दूसरी बात करें तो इसका rate of interest, rate of interest सभी सिक्योर इन्वेस्टमेंट जितने भी स्कीम है, आप फिक्स डिपॉजिट ले लो, रिकरिंग डिपॉजिट ले लो, और भी बहुत सारे सिक्योर इन्वेस्टमेंट स्कीम है, उसकी कंपैरिजन में ppf interest हमेशा डेढ़ से दो परसेंट हाई रहता है। ये भी इंटरेस्ट पर्पज से भी एक अच्छा ये ऑप्शन है। और थर्ड ऑप्शन, ये ppf अकाउंट कोई भी खुलवा सकता है, पाँच सौ रुपये से आपको खुलवाना है, इसलिए बहुत ज़्यादा स्टार्टिंग में इन्वेस्ट नहीं करना। मानो कि अभी आपकी इनकम कम है तो आप अकाउंट ज़रूर खुलवा लो, भले आप उसमें पाँच सौ रुपया डालो, कल जाके मानो कि चार पाँच साल बाद में आपकी इनकम बढ़ती है तो आप इसमें ज़्यादा अमाउंट डिपॉजिट कर सकते हो। इसका बेनिफिट ये है, अगर आप छोटी एज में मानो कि पच्चीस या तीस साल की अंडर ये अकाउंट खुलवा लेते हो और तीस साल तक आप बचत करते हो, रिटायरमेंट के टाइम में आपको काफ़ी अच्छा एक अमाउंट आपको रिटायरमेंट बेनिफिट के हिसाब से आपको मिल सकता है। इसलिए अभी भले आपकी इनकम कम है, आठ दस हज़ार बीस हज़ार जिसकी सैलरी, वो भी अकाउंट मेरे हिसाब से खुलवा ही लीजिए। खाली पाँच सौ रुपया आप भरिए हर साल में एक बार, चार पाँच साल आपकी इनकम बढ़ती है, फिर आप उसमें ज़्यादा डिपॉजिट करना चालू कीजिए, लेकिन आप अकाउंट खुलवा ही लीजिए, तो ये बहुत ही बेनिफिशियल आपके लिए है। अभी बात करते हैं आप ppf अकाउंट में कितना इन्वेस्ट करते हो तो कितना रिटर्न मिलता है, पंद्रह साल बाद कितना रिटर्न मिलता है, बीस साल का बाद कितना रिटर्न मिलता है, वो मैं आप एक चार्ट के द्वारा आपको मैं समझाता हूँ। तो चलो दोस्तों हम देखते हैं कितना आप अगर इन्वेस्ट करते हो तो कितना रिटर्न मिलता है।
अभी मानो कि हम एक हज़ार रुपये हर मंथ इन्वेस्ट करते हैं पंद्रह सालों तक, तो टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट हो जाता है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये और टोटल उसके ऊपर जो इंटरेस्ट बनता है वो एक लाख पैंतीस हज़ार, यानी कि पंद्रह साल बाद आपके हाथ में आना आने वाला है तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये। ऐसे ही हम मानो कि हर महीने पाँच हज़ार इन्वेस्ट करते हैं तो टोटल इन्वेस्टमेंट होता है नौ लाख रुपया और उसका इंटरेस्ट होता है छः लाख, साढ़े छः लाख अराउंड है और टोटल जो आपको पंद्रह साल बाद जो पैसा मिलने वाला है वो पंद्रह लाख सतहत्तर हज़ार। ऐसे आप हर महीने साढ़े बारह हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हो तो टोटल आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा साढ़े बाईस लाख और उसके ऊपर टोटल इंटरेस्ट होगा सत्रह लाख के अराउंड और आपको मिलने वाला है जो पैसा वो चालीस लाख। अभी ये बात तो हो गई हमारी ये पंद्रह साल के बाद, लेकिन अगर आप ज़्यादा पीरियड के लिए एक्सटेंड करवाते हो तो इसमें कंपाउंडिंग पावर इफेक्ट चालू हो जाता है। अभी कंपाउंडिंग पावर इफेक्ट क्या है वो हम देखते हैं। मानो कि आप अगर एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हो बीस साल तक तो आपका जो अमाउंट होगा पाँच लाख सोलह हज़ार। अगर पंद्रह साल बाद आप डिपॉजिट करना बंद कर देते हो लेकिन पाँच साल ऐसे ही अकाउंट आप रहने देते हो तो आपको मिलेगा अप्रोक्स साढ़े चार लाख रुपये बीस साल के बाद। अगर एक हज़ार रुपये आप कंटिन्यू पच्चीस साल तक अगर आप भरते हो तो उसका मैच्योरिटी के टाइम में बन जाएगा अमाउंट आठ लाख रुपया। अगर आप पंद्रह साल के बाद ऐसे अकाउंट छोड़ देते हो दस साल के लिए तो टोटल पच्चीस साल के बाद ये पैसा हो जाएगा छः लाख छब्बीस हज़ार। ऐसे हम मानो कि दस हज़ार का एक एग्जाम्पल ले, हर महीने आप दस हज़ार सेविंग कर रहे हो बीस साल तक, तो बीसवें साल के बाद आपको मिलेगा लगभग बावन लाख रुपया। अगर आप पंद्रह साल तक दस हज़ार इन्वेस्ट करते हो, पंद्रह साल के बाद पाँच साल ऐसे ही छोड़ देते हो तो आपको मिलेगा साढ़े चौवालीस लाख रुपया। अगर आप दस हज़ार रुपये पच्चीस साल तक इन्वेस्ट करते हो तो आपको यहाँ पे मिलने वाला है अस्सी लाख रुपया। अगर आप पंद्रह साल के बाद ऐसे अकाउंट छोड़ देते हो दस साल के लिए, मानो कि पच्चीस साल पे आप विड्रॉल लेने जाओगे तो आपको मिलेगा साढ़े बासठ लाख रुपया। और यही एग्जाम्पल और यही एग्जाम्पल लेते हैं साढ़े बारह हज़ार के लिए, अगर आप बीस साल तक डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा पैंसठ लाख रुपया। और पच्चीस साल तक आप साढ़े बारह हज़ार हर महीने डिपॉजिट करते हो तो मैच्योरिटी के टाइम में आपको मिलेगा एक करोड़ रुपया। अगर ये अकाउंट आप पच्चीस साल तक चलाते हो तो काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है आपके लिए।
तो देखा दोस्तों ppf अकाउंट के बहुत सारे बेनिफिट है। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो आज ही आप ppf अकाउंट खुलवा लीजिए। अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है तो आप ऑनलाइन भी अकाउंट ओपन करवा सकते हो मोबाइल बैंकिंग से या फिर नेट बैंकिंग से। अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट नहीं है फिर भी आप अकाउंट ओपन करवा सकते हो। आपको ब्रांच को एक बार विजिट करना पड़ेगा। आपको एक सिंपल वन पेजर फॉर्म मिलेगा, उसमें पान कार्ड की और आधार कार्ड की एक जेरोक्स और एक फ़ोटो आप अटैच करके आप ब्रांच में सबमिट करवा सकते हो और आपका अकाउंट हो, हो जाएगा ओपन। तो, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।